बैंक की बीदुसी महिला मेरे पास बेजे गई पांच में 1999 उसने विस बैंक की सारी गुतियां रखी मैंने समाधान किया फूट फूट करोने लगी मैंने कहा क्यों रोती हो उसने कहा कि अर्थशास्थ का जो ग्यान आपको प्राप्त है भगवत की पास है इस ग्यान से लाव उठा करके भारत आर्थिक दिष्टी से भी सबसे उन्नत देश क्यों नहीं होता इसलिए में रो रहे हैं तो कोई आपको कहें कि राजनिती नहीं जानते अर्थशास नहीं जानते या देश का चलाना कैसा यह नहीं जानते बुद्धू बना के रख देंगे वो नहीं हो सकत तो उनके पद की गर्मा के अनकूल नहीं है, समझ गए, ताली बजाते रहेंगा और क्या करेंगा, शंक्राचार को अपने पद का अभिमान की बात नहीं है, ध्यान रखना थे, गौरब का था, किसी दल के हो गए तो शंक्राचार क्या रहे है, दल तो बनता है, विगरता है, एक दल में भी कई डंके विचारे कोते हैं, क्या, नरशी नाव अपने डंक से चलाते थे, क्या, कांडरेस्जी थे, आज PanLY करके कांडरेसी, द्ुरल याद, अपने डंक से चलते हैं, एक दल में भी तो अंतर पढ़ता हैं ये विचार कांड़ दो हज़ार चोवीस में जो चुनाव बने वाला है महारा जी और राम मंदिर का घाटन भी हो रहा है जो से आपरूव नहीं जा रहा है इसको लेकर कि चुनाव पर कोई असर पर सकता है चुनाव पर हमें क्या पता असर परेगा या ना परेगा देख लीजेगा सुनिये हम तो किसी दल के समर्थन में अभी रोज में बोलते नहीं समझ रहे किसी दल के समर्थन में अभी रोज में सौपन में भी हमने आतक किसी को नहीं कहा कि अमुक को बोड़ दो अमुक को बोड सब्सक्राइब करने के लिए बात दोते हैं सीमा की सुरक्षा इस लेकर सब्सक्राइब करने के लिए बात दोते हैं सब्सक्राइब करने के लिए बात दोते हैं। नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें। ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहे हमारे साथ औ दोस्ट्वर